इसराइल और लेबनान के बीच लगातार तनाव बढ़ता जा रहा है। हिजबुल्लाह पर दबाव बनाने के लिए इसराइल ने लेबनान के 300 ठिकानों पर हमला किया है। इसराइली सेना की ओर यह दावा किया गया है। वहीं लेबनान के अधिकारियों ने बताया कि इसराइली हवाई हमलों में 21 बच्चों समेत तीन सौ छप्पन लोगों की मौत हो गई, जबकि 1024 लोग घायल हो गए। मरने वालों में उनतालीस महिलाएँ और दो चिकित्सक शामिल हैं। वहीं लगातार हो रहे हमलों के बीच इसराइल कैबिनेट ने विशेष स्थिति को मंजूरी दी है। इसे देश में आपातकाल जैसे हालातों में लागू किया जाता है। लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि इसराइली हवाई हमले बिंट जेबिल, एतारोन, मजदल सेलेम, हुला, तूरा, क्लैलिया, हारिस, नबीचित, तरैया, श्मेस्टार, हरबता, लिब्बाया और सोमोर सहित दर्जनों शहरों पर हुए। लेबनान में संयुक्त राष्ट्र समन्वयक ने कहा कि राजनयिक प्रयासों को सफल होने की गुंजाइश दी जानी चाहिए, क्योंकि दोनों पक्षों के नागरिकों की सुरक्षा और क्षेत्र की स्थिरता खतरे में है। रविवार को हिजबुल्लाह ने उत्तरी इसराइल में 100 से अधिक रॉकेट दागे थे। रॉकेट इसराइल के हाइफा शहर के पास गिरे थे। इस हमले में चार लोग घायल हो गए। वहीं रॉकेट हमले के बाद हिजबुल्लाह के उपनेता नईम कासिम ने खुली लड़ाई का ऐलान किया था। जवाबी कार्रवाई में इसराइल ने दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमला किया, जिसमें एक एयरबेस और सैन्य उत्पादन सुविधाएँ शामिल थी। लेबनान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया था कि दक्षिणी क्षेत्रों में इसराइली हमलों में तीन लोग मारे गए, जबकि हिजबुल्लाह ने पुष्टि की कि उसके दो लड़ाके मारे गए। इसराइली सेना ने हिजबुल्लाह ने 20 सितंबर को उत्तरी इसराइल पर एक बड़ा हमला किया। लेबनान से रात भर में 150 से अधिक रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन दागे गए। इसके बाद भड़की इसराइली सेना ने पलटवार में हिजबुल्लाह के टॉप कमांडर इब्राहिम अकील को ढेर कर दिया। इब्राहिम अकील हिजबुल्लाह में दूसरे नंबर पर है, जो सीधे चीफ हसन नसरल्लाह को रिपोर्ट करता है। इसराइल ने हमास के साथ गाजा में युद्ध के बाद उत्तरी सीमा पर मोर्चा खोल दिया है। हिजबुल्लाह के हमले के चलते उत्तरी इसराइल के सीमावर्ती इलाकों से लोग अपने घरों को छोड़कर चले गए थे। इसराइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने कहा कि उत्तरी सीमा के निवासियों की अपने घरों में सुरक्षित वापसी तक हिजबुल्लाह के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि इसराइली जनता को संयम दिखाना होगा। उन्होंने लेबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ सेना के हमलों के बारे में अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन से बात की थी।
ऑस्टिन को हिजबुल्लाह की धमकियों की जांच की। इसराइली नागरिकों के खिलाफ हमले शुरू करने की हिजबुल्लाह की क्षमता को कम करने के लिए हमलों जानकारी दी गई। इसराइल के प्रधानमंत्री benjamin netanyahu ने भी कहा है कि उत्तरी सीमा पर सुरक्षा संतुलन में बदलाव किया जा रहा है। इसराइल मुश्किल दिनों का सामना कर रहा है। उन्होंने इसराइल की जनता से एकजुट रहने का आह्वान किया। तेल अवीव में सेना के मुख्यालय में सुरक्षा स्थिति का आकलन करने के बाद पीएम नेतन्याहू ने कहा कि मैंने वादा किया था कि हम उत्तर में सुरक्षा संतुलन, शक्ति संतुलन बदल देंगे, ठीक यही हम कर रहे हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।